Urja Global का शेयर आज 10% का अपर सर्किट में खड़ा हुआ है। क्या है कारण, आइए जरा चलकर देखते हैं। और हमारी टीम का जो रिकमेंडेशन है उसका टारगेट 100 रुपए के ऊपर है। सबसे पहले इन्होंने, आपको पता ही होगा, bad news is all factored in, इन्होंने एक साइंटिफिक स्कैम करने की कोशिश की थी। इनके कुछ सीनियर एग्जीक्यूटिव ने ऑफिशियल न्यूज डाली कि जैकोबाइट एक न्यू एलिमेंट जिसके लिए इन्हें बहुत बड़े ऑर्डर बने हैं और ये इसको स्टॉक को ऊपर ले जाने में सक्षम है। बट जब ये इन्वेस्टिगेशन की गई तो सेबी ने फाउंड आउट किया कि ये एग्जिस्ट ही नहीं करता है जैकोबाइट, और इन्होंने सारे के सारे टॉप ऑफिशियल्स को Urja Global के बाहर कर दिया है फ्रॉम मार्केट, ताकि ये कोई भी इस तरह का चैलेंज ना प्रस्तुत कर सके आगे। इन्होंने कहा था कि ये going to supply it to Nippon Shinyaku company limited. अब ये जो हुआ, पहले आपको पता ही होगा 2019 की खबर है, जिसमें अब ये सारा का सारा फैक्टर इन हो चुका है और अब इसको आगे लॉन्ग टर्म के लिए ग्रोथ की ट्रेजेक्टरी में काम कर रहा है। ये सारी इंफॉर्मेशन पूरी फैक्टर इन हो चुकी है। अब इनके सेबी के बाहर से भी निकल चुके हैं और यहां पर फ्यूचर ग्रोथ के लिए इन्होंने solar and electric vehicle segment में काफी अच्छा निवेश करने की कोशिश की है। इन्होंने कहा है कंपनी का मोटो है कि सोलर डिवीजन ताकि पोल्यूशन रिलेटेड डिजीजेस को कम कर सकें, इलेक्ट्रिक व्हीकल का काफी अच्छा हेल्प मिलेगा और इससे ग्लोबल वार्मिंग भी कम होगी। तो this is a step closer to achieve Bharat की जो है हमारी ऊर्जा संबंधी आत्मनिर्भरता। हमें बाहर के फ्यूल, फ्यूल से इंडिपेंडेंस चाहिए जिसके लिए, और नेट कार्बन न्यूट्रलिटी चाहिए 2030 तक। तो इसमें देखा जाए यहां पर Urja Global काफी अच्छा कारोबार कर रहा है और इन्होंने कहा है कि ऊर्जा बैटरीज लिमिटेड के लिए इन्होंने अपनी कैपेसिटी बढ़ाने के लिए अच्छा काम किया है और भी पैसे फंड अरेंज कर रहे हैं। और ये असेंबली यूनिट जो होगी इसकी हरियाणा में संपला डिस्ट्रिक्ट में की जाएगी। इस सब का अप्रूवल बोर्ड के द्वारा हो गया है, जिसका इंप्लीमेंटेशन आने वाले क्वार्टर्स में होगा, जिसकी वजह से ये काफी अच्छा पोजीशन बनेगी। नासिक में भी इन्होंने एक बहुत बड़े प्लांट, प्रोडक्शन प्लांट के लिए अप्रूवल दे दिया है बोर्ड ने, जो इनको दिन दुगनी और रात चौगुनी तरक्की के पास रास्ते पर लेके जाएगा। यहां पर असेंबली यूनिट की जाएगी ई स्कूटर की, और ये 22 मार्च का वेस्टर्न जोन में इंडिया में इन्होंने अपना कमेंसमेंट कर दिया है इस टाइम पर।
Industry is growth is much higher. यहां पर आगे आने वाले समय में ईवी व्हीकल बहुत तेजी से ऊपर बढ़ेगा, जिसकी सीधा इंपैक्ट Urja Global के लिए ये पिकअप पेस करेगा अपने एक्सपेंशन के साथ में। इंडस्ट्री ने जहां 230% का रिटर्न दिखाया, कंपनी ने महज 38% का रिटर्न दिखाया है, तो इसको कैचअप करना है और हमारे हिसाब से बजट का एडवांटेज जो इस इंडस्ट्री को सपोर्ट कर रहा है ये इनके लिए बहुत ही बढ़िया रहेगा। 280 मेगावाट का सोलर कैपेसिटी चाहिए, जिसमें Urja Global बैटरी पावर और यहां पर सोलर पावर के लिए काफी अच्छी एक्सपेक्टेशन रहेगी। आगे आने वाले समय में एक रिसर्च की गई जिसमें 12 बिलियन का इंडस्ट्री बताया गया है ग्लोबल स्ट्रीट इंडस्ट्रीज को, और इंडिया में ही नहीं ये बाहर के देशों में भी स्ट्रीट लाइट को सप्लाई करेंगे, जो कि हमारे हिसाब से शिफ्ट टुवर्ड्स ग्रीनर एनर्जी जैसे भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का आह्वान है और काफी बड़े गवर्नमेंट के इनिशिएटिव चल रहे हैं इस सब के लिए। ये एक मैसिव अडॉप्शन टेक्नोलॉजी है जो इसको आगे फर्दर स्टॉक के लिए एक पॉजिटिव न्यूज लेके आएगी। अगर हम बात करें business value is in buying this particular company, आगे चलकर सीएजीआर इस सेगमेंट का 15% के आसपास रहेगा, जो एक फिनोमिनल ग्रोथ दिखाएगा हमारे हिसाब से। अगर आपको कांटेक्ट करना है तो पिछले पेज पे कांटेक्ट दिया है। साथ साथ में this is one of the under value stock in industry, जैसा बताया महज 38% का रिटर्न दिखाया, जहां कंपनी ने सेक्टर ने 200 स्पेसिफिक का रिटर्न दिखाया है। आज चौदह रुपए तीस पैसे का अपर सर्किट पर कारोबार कर रहा है Urja Global. और देखिए यहां पर मार्केट में काफी अच्छी तेजी आई है। काफी हमने इसको छह रुपए के आसपास रिकमेंड किया था अपने पेड मेंबर्स को, और देखिए यहां पर ये करीब बत्तीस रुपए तक चला गया। फिर से अब कंसोलिडेशन किया है यहां पर बारह रुपए के आसपास और अब ऊपर जाने की तैयारी कर रहा है। आरएसआई का लेवल 50 के आसपास है और बुलिंजर बैंड भी काफी अच्छा दिखा रहा है। यहां पर बैंडविड्थ 27 और बैंड के लोअर हिस्से से बारह रुपए से बढ़कर सबसे पहला टारगेट पंद्रह रुपए के आसपास रहेगा हमारे हिसाब से Urja Global का। कस्टम ड्यूटी गवर्नमेंट यहां पर 40% तक कर रही है, जिससे कि इंपोर्ट कम हो और हमारे देश का प्रोडक्शन इंप्रूव हो आगे चलकर। सोलर पावर में गवर्नमेंट ने बजट में भी काफी अच्छा इंप्रूवमेंट किया है। देखिए यहां पर करीब 36 बिलियन यूएस डॉलर, 36 बिलियन रुपीस के आसपास इन्होंने निवेश करने की बात की है और विंड पावर और पावर सेक्टर में भी काफी अच्छी ग्रोथ देखने की उम्मीद लगाई जा रही है। प्रमोटर की होल्डिंग 31%, पब्लिक की होल्डिंग 67%, ये वैल्यू बाय है, bad news are all factored in और अब ये एक बाइंग जोन में आ रहा है। Please consult financial adviser. अगर चाहें तो हमारा 299 का एडवांस पैकेज ले सकते हैं, जिसमें हम आपको निफ्टी के फ्यूचर ऑप्शन ट्रेडिंग कराते हैं। आप चाहें तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। ट्रेनिंग के लिए मेल ड्रॉप करेंगे। जय हिंद, जय भारत।